कि देक्षने वाले सारे वियोस नूम मैं वलकम कर दी हैं थैंक यू सो वरी मच 12 मेरे वीडियू देख दे हो एंड अच्छे कमेंट कर दे हो जिदनल मेरी मेरे सामसाइद इंप्रूमेशन दे रही है या वेबसाइट दे कॉर्डिंग नहीं है क्योंकि यह बहुत सारी चीजा ने जो वेबसाइट लिखिया हूं दियाने पर प्रैक्टिकली नहीं हूं दिया और मैं एक वीडियो बनाई सी कि चाइल्ड एजुकेशन दे जो स्कूलिंग दी ता किसे ने उस चीज दा उब्जेक्शन किता सी कि ए चीज तुसी गलत बोली है कि चाइल्ड वीजा पेरेंट्स दे नाल नहीं लगदा ता मैं एक्शली ओ वीडियो दे विच ए एक्स्प्ले दा वीजा नहीं है पर किसे ने बिना पूरी वीडियो देखे ही कोमेंट करने शुरू कर दिते एंड किसे दी नॉलेज दे जो है ओ चीज तुसी थोप दिन दे हो जो कि तुसी गलत बोल रहे हो तो प्रबबली कोई एजेंट ही होनगे या फिर किसे नूँ फाइल दिती हो बेगी तो ना दे पेरेंट्स हो सकते है पर मैं किसे नूँ गलत इंफर्मेशन नहीं दे सकती क्योंकि मैंनों भी बहुती साला दा एक्सपीरेंस है एंड मैंनों हर चीज दा पता है एचीज इस करके कई है कि दो लग तिन लग काम होंदा है क्या के पेरेंट्स नू बाहर प्लस पेरेंट्स नू अपना खर्चा भी दिखाना पैगा और पूरी डिटेल दिती नहीं कि पेरेंट्स वर्क परमिशन दे मिल जेगी और बाच उत्थे सटल हो जणगी ओ उत्थे जान दे बाद कैनड़ा चे विजट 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 नू भी तूसी जाके वर्क कानवर्ट करवा के सटल हो सकथे हो तह मैं उत्हे जान दे बाद धिगाल नहीं कर रही है कि वीजट थी की करेगरी है और उनू किद्दा यूज किता जा रहे है एक-दो लगदा था हजारान लोकान वो दो वीजट दखाके जड़ा है मीजगर करके लखा कि नह कि पूछा है कि मैं एक वीडियो बनाओ जिदे और विजिटरिवाजरा रिजेक्ट हो जांदा है तो रिजन मिलडा है जिदेच सब कुछ ही लिख्या हुंदा है कि family ties नहीं सी या फिर travel history या फिर money या employment mostly सब नूँ एही reason देने and मैं जदों अपा again visally apply करना हुंदा ता कोई एक letter जिदेच अपा explain कर सकी है कि सारे reason की travel history क्यों नहीं हैगी साधी extra o letter की हुंदा है ते कि मैं लिखना चाहिदा है ओदे explain करने एक वीडियो बनाओ ता ए मैं उना लई है उना दा ना है जसी घरेवाल ता जसी वरगे होर वी एतना दे बहुत ही लोग ने जिनन दे Canadian visa same reasons दे ना reject हुंदे ने ता अगर तु वीजे rejection letter दे विच ऐवाले point आए ने कि strong family ties नहीं है Canada ता ओदा तुसी किदा उन्नों clear करोगे कि तोड़े family ties की ने मतलब family मतलब तोड़े blood the relation या तोड़े sibling या parents या grandparents ने या फिर तोड़े cousins ने या कौन है तोड़े ते हुंदे ने कि हाँ साथे family ties ने and as function ते या एदा सी जा रहे हैं तोड़ा मिलना होना नों बहुत ही ज़रूरी है अगर तोड़े family ties strong ने ता करके ओ प्रूव करना पेंदा है दूसरा travel history travel history दे विचे तुसी एद तो नो rejection होंदा ता करन देने कि तुसी Canada क्यों जा रहे हो मतलब आज तक तुसी किते travel नहीं कीता ता सिद्धा Canada चे travel करन तोड़ा key point है तो यह जड़ी चीज इस करके reject कर देने कि तोड़ी travel history नहीं है तो अगर तुसी ए चीज नो प्रूव करना है कि साड़ी travel history क्यों नहीं है तुसी एग लिख सकते हो कि असी बीजी है अपने career चे अपने life चे या तो study कर दे हो तुसी या जॉब कर दे हो तसा नो एनना time नहीं लग गया और साड़ा उत्थे पहुंचना जरूरी है क्योंकि यह occasion जड़ा है बहुत ही important है जिते family दा होन बहुत जरूरी है और असी invited है इनना ही attention है कि असी function उत्थे attend करिए और उदे लिए जड़ी तुसी करनी है तुसी अपनी history दिखाने अपने background दिखाने है तोड़ा कारबार है तोड़ी job है तोड़ा schooling है सब कुछ इत्थे है तोड़ा सिर्फ holiday making है या travel करना है किसे जोवी occasion से ट्रेवल कर रहे हो तुसी दस सकते हो and employment जड़ा है कि तोड़ा इते कोई कमकाज है या फिर तोड़ा की है यह सारे टाइस तौन जड़ा दस ने पैन गे समझागी होएगी कि अगर तुसी बाहर जा रहे हो अगर तोड़ा पैरेंट्स बाहर जा रहे ने पैरेंट्स रिलेटिव ने अगर बाहर ता ओ ओना दा connection बनदा है और तोड़ा rejection हो जानदा है अगर तुसी ओटाई strong करने है तो तुसी एक काल कह सकते हो कि साड़ी family है मेरे parents होते जा रहे ने और मेरा जाना जरूरी है क्योंकि मैं भी जाके Canada देखना चाना है and ओदा एक reason है कि एस reason दी वज़ा नला सी जा रहे है and तोड़ा सिर्फ ओना ही attention है specific reason detail दस देनी चाहिए ताकि ओना नू डाउट ना होए क्योंकि आप दस दे नहीं कुछ explain नहीं हुंदा सा डे जड़ा अपा covering letter लिख दे है ता ओधी वज़ा नला नू doubt आंदा है बाकि तुसी जड़े finances ने finances अगर तुसी student हो या job नहीं कर दे ता तो डे family दे ही finances ओथे दिखाए जानगे and अगर तुसी काम नहीं कर दे ता तुसी employment history कितना दिखाओगे उना नू सिर्फ एनना ही पर अगर तुसी कहते हो कि अगर तुसी सच में चे स्टूडेंट हो या employment चो हो या business चो तो अपने business टाई the income tax paper या तोड़ा अगर जौब है ता जौब appointment letter लीव लेटर तो ड़ा जर प्रॉपर फॉर्मेट होंदा है तुसी ओ नाल तो ड़ा दसना जरूरी होंदा है otherwise अगर तुसी dependent of family ते ता ओधे chances थोड़े काट होंदेने क्यूंकि तो ड़ा होते जाके रुकन दे चांसे उन देने इस करके जड़ा है ओवीजा reject होंदा है ता तुसी जदो भी जाना है किसे ने भी Canada या किसे भी country दे विच ता अपना एक strong intention प्रूव करो covering literature कि असी इस वजय नाल उत्थे जा रहे हैं अगर अग्याला बंदा तो ड़ा citizen है Canadian ता तो ड़ा ब्लेड रिलेशन है बहुत close relative है ता तो ड़ा वीजा लग जाएगा अगर नहीं है ता फिर तो अनू अपने ज़्यादा ज़्यादा documents एड करने पैंड़े तो अनू लिख के प्रूव देना पेगा क्योंकि तो ड़ा इंटर्व्यू ता हुंदे नहीं है बहुत ही rare cases चे इंटर्व्यू हुंदे नहीं है अदर्वाइस Canada दे इंटर्व्यू हुंदे नहीं है तो चीज द भी ख्याल रखना पेगा कि अपा कितना दी वीजा फॉर्म तुसी खुद एक दो वार पहले पढ़ कि उते तुसी की लिख्या है की लिखना है और दे बाच जड़ा covering letter है दो चार वार पढ़के फेर उन्हों सब्मिट करो दे की अड़ कर सकते हो की नहीं अड़ कर सकते और सारा कुछ यह अगर अपा कर वी लेए ता तामी वीजा ओफिसर दी मर्जी हुंदी है कि उनना निस सी बिजनस ट्रेवल कर रहे हैं यह और किसे टाइब दे ट्रेवलर हां किसा नों बार-बार किते जाना पेंदा है तो एक प्लस पॉइंट होंदा है प्लस जड़े एकनॉमिक पैसे जड़े उन्देने की दो चार में नेची आये ने उस तो पहला तो ड़को कोई पैसा ही न नहीं लग दा क्योंकि आइटी फेक भी बना देने एजन्ट अगर जन्यान है तो ओधा भी कैल्कुलेशन कर देने की अगर तुसी तिन सालां दा पंद्रा लाख रुपय कमाया था दास लाख रुपय था खर्चा होगा था थोड़ी पांजलाक सेविंग है तो हो सकती है मै होती क्विक एक्शन लेंदेने और चीट डिसाइड कर लेंदेने की हगाया और की नहीं ता अपने प्रॉपर इंटेंशन क्लियर करो प्लस फाइनसस आइटी पेपर्स एंड बैंक दी स्टेटमेंट स्टैली करो प्री प्लैंड करो कि ओ कितना दे ट्रांजक्शन सोने चाह तो उस टाइम तक उन्हें फंड होने जरूरी हुंदेने कई वार की हुंद है कि फंड अपन ज्यादा दा हजने हुंदे काटने तो यहां फिर इमीडियेट जड़ा फंड रेज किते जान देने विजे लेई तो ओदे वजा नाल सब्तु ज़दा रिजेक्शन हुंद है अ अदर्वाइस वीजा कैनेडा था बहुत ही टफ हुंदा जा रहे है क्योंकि उन्हां ने बहुत ही ज्यादा ओपन किता है पॉमनेंट इमिग्रेशन प्रॉसेस एंड स्टूडेंट बहुत जा रहे ने था बाकी लोग ने लोड नहीं है जो जैनियन वीजिटर ने जिना द फुल होएगा तो अडले ही एंडो सारे लिजिना दे रिजेक्शन होए ने तहां अग्गे तु फाइल जो तुसी त्यार करनी है वो हर चीज़ चेक करो सब तु पहले ही गल जड़ी है वो चेक करो कि तोड़े फैनेंस तुसी मेंटेन करो एंड ओधे बाद ची तोड़े जाना जरूरी है वी है कि नहीं हैगा सारे जड़ा है तो नुक्लियर करना पहेगा अदर्वाइस चांस नहीं है कि तहां सो समझ के करो जो भी करना है थैंक यू सो बड़ी मुच फो वाचिंग गुड़ डे